Hello friends, welcome to morning coffee with prdfact। ये हमारा डे थर्ड है, ठीक है। आज के देखेंगे हम वोकैब कौन कौन सी है, ठीक है। फर्स्ट है एक्ट्रेस। एक्चुअली नाउन है। एक्ट्रेस का जो मीनिंग है दोस्तों, एक्ट्रेस का जो मीनिंग होता है, actress, one second, yes, actress होती है। देखो एक्टर जो होता है ना, एक्टर, ठीक है, उसी के ये वो मेल केस में हम यूज़ करते हैं, बट हम उसे फीमेल में भी यूज़ करने लगे हैं, बट एक्ट्रेस हम फीमेल के लिए यूज़ करते हैं इस तरह से, ठीक है। जो एक्शन होता है ना हमारे, जिसे हम हीरोइन भी कहते हैं, तो वही वाली, ठीक है, वो हो गया। एक्चुअली का जो है ये एडवर्ब है, ये एक्ट से ही बना है, ये एक्ट वर्ब से बना है। एक्चुअली का मीनिंग जो होता है दोस्तों वो होता है दरअसल। दरअसल हम इस तरह से कहते हैं ना, दरअसल ये हो गया, ठीक है, तो वो एक्चुअली वही है, दरअसल या हकीकत, इसको कह सकते हैं हकीकत, हकीकत भी कह सकते हैं कि हकीकत ये है, ठीक है। और देखो एड इसकी एब्रीवेशन फॉर्म है, यानी कि इसकी शॉर्ट फॉर्म है एडवर्टाइजमेंट की, जो कि नाउन है। तो एड, जैसे हम बोलते नहीं कि मूवी उसमें एड आ रहे हैं, तो वही यही वाला एडवर्टाइज का शॉर्ट फॉर्म एड। और ये जो ADD होता है गाइस, इसका मतलब होता है किसी चीज को मिलाना, मिलाना या और जोड़ना, इसको बोलते हैं ऐड करना। जैसे हम कोई चीज को ऐड कर रहे हो किसी चीज में, ठीक है, ऐड करना, ये वो हो गया, ये वर्ब होता है ऐड करना, ये वर्ब है, एडेड, एडिंग, ये क्या हो जाएगा, वर्ब की फॉर्म हो जाएगी सेकंड, ये सब, ठीक है। और एडिशन, देखो ऐड से बना है एडिशन, इसका मतलब क्या होगा, एडिशन, ऐड वर्ब है और एडिशन है नाउन, यानी कि जोड़। क्या है, जोड़। एडिशन क्या है, इसका मीनिंग है जोड़, ठीक है। अब है address, one second, yes, address, address क्या है, नाउन, जिसको हम बोलते हैं पता, ठीक है, जो हमारा एड्रेस होता है ये सभी जानते हैं, ठीक है, स्पेलिंग ये है। और एडमायर, देखो दोस्तों एडमायर का मतलब होती है प्रशंसा, क्या होती है, प्रशंसा, ठीक है। और इसके कुछ और वर्ब्स कौन कौन से, एडमायर यानी कि किसी की प्रशंसा करना, एडमायर करना, किसी की प्रशंसा करना। और इसके जो और भी क्या है, जैसे किसी की हम प्रशंसा करते हैं ना, एग्जॉल्ट भी बोलते हैं और एग्जल्ट भी बोलते हैं, ठीक है, और एक्सटॉल भी बोलते हैं, एक्सटॉल, ठीक है, एक्सटॉल भी बोलते हैं। तो इसको इस इतने इनके ये इस तरह के सारे इनके क्या है, एडमायर का प्रशंसा करना, या हम प्रेज भी कह लेते हैं, क्या, प्रेज, प्रशंसा करना। तो ये प्रशंसा करना होता है एडमायर। और एडमिशन दोस्तों क्या होता है, एडमिशन, देखो ये एडमिट से बना है। एडमिट क्या है, वर्ब। एडमिट का मतलब होता है स्वीकार करना, स्वीकार करना, ठीक है, स्वीकार करना, किसी को स्वीकार करना यानी कि एडमिट करना। जैसे हम किसी को हॉस्पिटल में एडमिट करते हैं तो वहाँ पे तो हम उसको स्वीकार करते हैं हॉस्पिटल में रखने के लिए। तो एडमिशन क्या हो जाए, जैसे स्कूल में एडमिशन ले रहे हैं वो भी हम एडमिट कर रहे हैं, उसको स्वीकार कर रहे हैं। और एडमिशन को बोलते हैं स्वीकृति। क्या बोलते हैं? स्वीकृति, ठीक है, स्वीकृति प्राप्त करना यानी कि स्वीकार कर लिया, ये नाउन फॉर्म है एडमिशन, ठीक है। और एडल्ट का एक्चुअल मीनिंग होता है दोस्तों, एडल्ट का मतलब होता है कोई परिपूर्ण। क्या होता है? परिपूर्ण, या आप कह लो परिपूर्ण, या आप कह लो मैच्योर। क्या कह लो? मैच्योर, ठीक है, मैच्योर या परिपूर्ण होना, या डेवलप्ड कह लो, क्या कह सकते हैं? डेवलप्ड, ठीक है। ये क्या होता है? ये होता है एडल्ट। इसीलिए हम कहते हैं ना, हमारी एज जो होती है एडल्ट जो होते हैं, यानी कि वो क्या होते हैं? फुली मैच्योर्ड होते हैं, इसलिए एडल्ट बोलते हैं। तो ये जो थे ये हमारे बेसिक थे। चलो लेट्स अब बात करते हैं चैलेंजिंग vocabulary. चैलेंजिंग में आप पहले बताइए इन पांच में से कितने ऐसे हैं जो आपको ऑलरेडी पता थे, नहीं पता थे तो अब इसको देखते हैं, ठीक है। ग्लॉसी, जो ग्लॉसी जो मतलब होता है, इसका मतलब होता है दोस्तों चमक, चमकीला, चमकीला, ठीक है, चमकीला, जिसका हम पिछले उसमें भी पढ़े थे, क्या? फ्लैम्बोयंट। क्या पढ़े थे? फ्लैम्बोयंट, याद होगा आपको, ठीक है। चमकीले के लिए हमने पीछे भी पढ़ा था, फ्लैम्बोयंट हो गया, ठीक है, या हम ब्राइट भी कह लो, ठीक है, या एक इसके लिए और है ल्यूसीड कह लो, ठीक है। ये इसके सिनोनिम है गाइस, ये इसके सिनोनिम है चमकीला, ठीक है। देखो ग्लोसी, ग्लोसी, अब देखो याद कैसे रखेंगे, फेस में ग्लो आता ना, ग्लो आता है फेस में, तो उससे ध्यान रखना ग्लो सी, ग्लोसी मतलब मुझे क्या दिखा, ग्लो दिखा किसमें, ग्लो दिखा किसमें, फेस में। सी, मैंने क्या सी किया, ग्लो को, यानी कि ग्लो सी, यानी कि क्या दिखी, चमक, यानी कि चमकीला, ऐसे याद कर देना, ठीक है। ग्रैंडियोस, ग्रैंडियोस का मतलब जो होता है दोस्तों, ग्रैंडियोस, ठीक है, ये इसका मतलब होता है भव्य। भव्य समझते हो, भव्य का मतलब होता है दोस्तों मैग्निफिशिएंट। क्या होता है? मैग्निफिशिएंट, मैग्निफिशिएंट, ठीक है, मैग्निफिशिएंट होता है। ये स्पेलिंग ये देख लो, सॉरी मैं यहाँ पे लिख देता हूँ मैग्निफिशिएंट, मैग्निफिशिएंट, मैग्निफिशिएंट होता है सुंदर, ठीक है, भव्य। और उसके लिए और भी वर्ड यूज कर सकते हैं आप, ठीक है, जैसे गॉर्जियस होता ना, you are looking gorgeous, ये वही वाला है, ठीक है, गॉर्जियस हो गया, सुंदर दिखना, ये होता है ग्रैंडियोस, ठीक है।
ठीक है, जैसे इसको ऐसे याद रख लो सुंदर, जैसे मान लिया जाए ग्रांड क्या होता है, हम बोलते नहीं ग्रांड पार्टी, ग्रांड पार्टी बोलते हैं, तो यहाँ पे जो ग्रांड है ना, ग्रांड, ग्रांड पार्टी बोलते हैं, तो ग्रांड क्या होता है, ग्रांड होती है अच्छी वाली पार्टी, ठीक है, यानी कि सुंदर क्या होता है वहाँ पे सजाया धजाया होता है ना, तो यही समझो गॉर्जियस, काफी सुंदरता बढ़ाई होती है, ऐसे याद रखो, ठीक है। और ग्लोसी का ग्लो और सी क्या दिखती है, ग्लो दिखता है, कहाँ दिखता है, ठीक है। और ग्रीम, यहाँ पे वर्ड है हमारे पास, नेक्स्ट क्या वर्ड है, ग्रीम, ठीक है। अब ग्रीम का देखते हैं, ग्रीम किसके लिए होता है, ग्रीम हम कह सकते हैं इसको भयंकर भी कह सकते हैं। क्या कह सकते हैं, भयंकर, यानी कि फियर्स। क्या बोल सकते हैं, फियर्स भी क्या होता है दोस्तों, फियर्स होती है भयंकर, कोई चीज भयंकर हो, फियर्स। या विकट कह लेते हैं हम, विकट कह लेते हैं, विकट होना यानी कि कोई दुर्भाग्य ऐसी कोई चीज हो, ठीक है, या हॉरिड कह लो, डरावनी, ठीक है। और हैम फिस्टेड होता है जो इंसान फिजिकली मतलब एक्शन मोमेंट नहीं कर पाता है, ठीक है, फिजिकली मोमेंट नहीं कर पाता है, हिल ढुल नहीं पाता, जैसे हाथ पांव नहीं हिला पाता है सही से, ठीक है, तो उसको हैम फिस्टेड बोलते हैं, ठीक। और हारमोनियस, हारमोनियस दोस्तों, हारमोनियम आपने देखा होगा, उसमें क्या होता है, हारमोनियस का मतलब होता है दोस्तों तालमेल। क्या होता है, तालमेल, ठीक है, क्या होता है, तालमेल, यानी कि सामंजस्य, सामंजस्य, सामंजस्य मतलब मेल मिलाप, मेल मिलाप, जिसका मेल सही से बैठे, हारमोनियस वो होता है दोस्तों, हारमोनियस वो होता है जिसका मेल मिलाप सही से बैठे, ठीक है। हारमोनियस एक सा हो जैसे, मतलब ना, उसको हारमोनियस बोलते हैं, ठीक। हारमोनियस एक सा, ठीक, एक सा हो उसको बोलते हैं हम हारमोनियस, क्योंकि हारमोनियम क्या होता है, लयबद्ध होता है ना, लयबद्ध, लयबद्ध मीन्स एक सा होता है, तालमेल उसका अच्छे से बैठता है, इसलिए उसको कहते हैं हारमोनियस। तो ये हारमोन से, उसी से याद करो आप, उसी से बनाइए हारमोनियस, मतलब कोई भी चीज़ अगर उसका एक सा हो, ठीक है, एक सा देखने में हो या एक सा काम कर रहा हो, तो वो क्या होगा, उनका तालमेल एक सा हो, तो उसको हम बोलते हैं हारमोनियस। ये चीज़ यार हारमोनियस है, ये उसको होमोजीनियस भी बोलते हैं, होमोजीनियस भी बोलते हैं उसको, ठीक है। होमोजीनियस, हारमोनियस, ये दोनों याद रखें। तो आज के इस सीरीज में इतना ही था। अब मिलेंगे नेक्स्ट डे 4 के साथ। Okay, thank you guys.